गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज का हमारा टोपिक है स्युक्त राज्य अमेरिका में संगिय व्यवस्था संग शबद का अंग्रेजी प्राईवाची फेडरेशन है फेडरेशन जो लेटिन शबद फोईडस से बना है जिसका अर्थ है संधि या समझोता अगर शबदों की दरश्टी से देखें तो समझोते दवारा निर्मित राज्य को संग राज्य कहा जा सकता है सविधानिक दरश्टी से संगात्मक शाषन का तात्पर एक ऐसे शाषन से है जिसमें सविधान दवारा किंदर और इकाईयों की सरकारों में शक्ति विभाजन होता है ये शाषन विवस्था जो शक्ति विभाजन के उपर आधारित है एक ऐसा परबंधन कर दिया जाता है कि दोनों पक्षों में से कोई एक अकेला उस शक्ति में परिवर्तन ने कर सके दाइसी ने कहा है एक संघातमक राज्य एक ऐसे राजनितिक उपाये के अतिरिक्त कुछ नहीं है जिसका उदेश्य राष्टिय एक्ता और राज्य के अधिकारों से मेल स्थापित करना है तो ये हमने देखा कि संघातमक शाषन क्या है इसको गार्नर ने बहुत अच्छे शब्दों में स्पष्ट किया है उन्होंने कहा है संघ एक ऐसी शाषन पर नाली है जिसमें किंदर और स्थानिय सरकार एक ही परभुत्तव शक्ति के अधिन होती है ये सरकारें अपने अपने शित्तर में जिसे सविधान अत्वा संघ का कोई कानून निश्चित करता है सर्वोच होती है संघ सरकार जैसा की प्राय ये कह दिया जाता है अकेली केंदरिय सरकार नहीं होती वरन वहे केंदरिय और स्थानिय सरकारों से मिलकर बनती है और स्थानिय सरकार है उसी परकार संग का भाग है जिस परकार केंदर सरकार वे केंदर दवारा निर्मित अत्वा नियंतरित नहीं होती अब हम अमेरिका के संदरम में संगिया व्यवस्ता देखें तो अमेरिका के अंदर विश्व का सबसे पहले संगिय शाषन में वस्ता स्तापित की गई फिलाडेलफिय समेलंग के दवारा अमेरिकी सविधान का जब निर्मान हुआ तो उसमें 13 ओप निवेश थे उसमें जब अमेरिका सवतंतर हुआ और सभी रास्टर है वो एक दूसरे से मतलब उन्हें पता था कि वो बिर्टेन के परभुत्तों में रहे हैं और उनको अगर सवतंतर रहना है तो एक जू टोकर रहना पड़ेगा इसी के कारण अमेरिका के विशाल शेत्तरफल जन संक्या को ध्यान में रखते हुए एक आतमक शाष्चन वहां स्तापित करना मुश्किल था और संगिया व्यवस्था को उन्होंने अपना लिया अमेरिका दवारा स्तापित संगिया व्यवस्था नय केवल तात कालिन समस्या का हल थी वरन उसने अमेरिका के विकास में बहुत योगदान दिया और अमेरिकी संग की सफलता का परमान यह है कि उस समय अमेरिका में तेरा रज्जे थे और वर्तमान में 50 इकाईयां हो गई हैं और यह विश्व के जो दूसरे देश हैं जैसे कनाड़ा, स्वीजर लेंड, मेक्सिको, आस्ट्रेलिया, भारत आदि के दवारा संघात्मक व्यवस्था को ग्रहन किया गया है उन्होंने अमेरिका से ही मोटिवेट हुए है तो अब हम देखते हैं अमेरिकी सविधान में संघिया व्यवस्था के कौन-कौन से गुन है तत्तव है तो अमेरिकी व्यवस्था में जो संघिया व्यवस्था के तत्तव है उसमें पहला है परभुतव शक्ती का दोहरा प्रियोग एमेरिका में शक्ती विभाजन है जो शक्ती है वो किंडर सरकात और रज्य सरकात रज्य की बज़ा इकाई शबद का प्रियोग करेंगे हम इकाईयों की सरकात एमिरिकी सविधान के अंतरगत प्रभुत्तव शक्ति के दोहरे प्रयोग की विवस्था की गई है केंदर सरकार और राज्य सरकार दोनों को ही सविधान से मान्यता प्राप्त है और वो अपने अपने शेत्र में कारे करने के लिए सवतंतर है दूसरी शक्ति है शक्तियों का विभाजन शक्तियों का विभाजन संगिय व्यवस्था का निश्चित रूप से महत्व पूरण गुन तत्तव है अमेरिकी सविधान के अनुछेद एक कि आठवी और दस्वी उपधारा में किंदर सरकार और रज्य सरकारों में शक्तियों का विभाजन किया गया है शक्तियों विभाजन के संबंद में अमेरिकी सविधान के अंतरगत गनना वै अवशेश के सिधान को अपना जा गया है इन दोनों पक्षों में से किसी एक पक्ष की शक्तियों की गनना करके उन्हें निश्चित कर दिया गया वही ऐसे काउंट करके ये दस काम आपको करने और दूसरा अवशेश मतलब बची हुई और सभी शक्तियां दूसरे पक्ष को देदे गई हैं सविधान के अंतरगत पर गनना करके केंदर सरकार को शक्तियां दे गई है और जो अवशेश या अवसिष्ट शक्तियां हैं वो किसके पास है वे शक्तियां राज्ये के पास हैं तो अब हम केंदर सरकार की शक्तियां देख लेते हैं केंदर को संगिय कारियों के लिए खरारोपन रास्तिय साक पर रिन प्राप्ति, विदेशी वे अंतर रजिय व्यापार का नियमन, मुद्रा एमम सिक्के, विदेशिक संबंद और संदियां, सैना, नो सैना, डाक सेवा, नाप तोल का नियमन और नवीन रज्जों का परदेश ये शक्तियां हैं। और रज्जों को स्थानिय कारियों के लिए करारोपन, कारियों की शाक पर रिन प्राप्ति, रज्जों के आंतरिक शेत्र में व्यापार का नियमन, दिवानी फोसदारी कानून, पुलिस, सिक्षा, स्थानिय सबसाशन, राज, मारग, यात, यात, नियमन, संगठन, इतियाद उसके अंदर कॉंग्रेस को उप्लुक्त शक्तियों के अतिरिक्त आवश्यक और उचित शबद भी एक जोड़ा हुए है। उसमें कहा गया है कि जो शक्तियां परदान की गई हैं वो सीमित हैं लेकिन उसकी व्याख्या है वो आवश्यक्ता के अनुरूप कर सकते हैं। नीहित शक्ति का सिधानत हो जाएगा। इसी के अंतरगत केंदर को अब बैंक, कॉर्पोरेशन, सड़क, स्कूल, सुवास्ते, भीमा, आद्धी पर खर्च करने के अधिकार मिल गए हैं। अब है केंदर सरकार की शक्तियां हैं, पृत्ति बंदित नहीं हैं, उनके लिए कुछ निशिद शक्तियां हैं। पर्थम अनुछेद की नौवी उपधारा के अंदर उसका वर्नन है, जिसे केंदर सरकार बंधी प्रत्यक्षी करन की अधिकार पे रोप नहीं लगा सकती, नागरिकों को मता धिकार से वंचित नहीं कर सकती, भाषन की सब्तंतर्था पर प्रत्यबंद नहीं लगा जा सकता। इसी परकार रज्ज सरकार के लिए भी कुछ नीशिद शक्तियां हैं, उसका केंदर का तो है अनुछेद एक की नौवी उपधारा में और रज्ज का एक की दसमें उपधारा में हैं। इसमें हैं रज्जों के दवारा विदेश्यों के साथ संधिया समझोते नहीं किये जा सकते शांती के समें ये सैना और युद्ध पोत नहीं रख सकते और ने अब तक युद्ध में परवेश कर सकते जब तक किसी रज्जे के दवारा उन पर आकर्मन ना किया जाए कॉंग्रेस की सहमती के बिना राज्यों के दवारा दूसरे देशों के साथ आयात, निरियात का संबन्द भी स्तापित नहीं किया जा सकता अब नेक्स्ट गुन है संगातमक का सविधान की सरवोचता क्योंकि संगातमक शाशन व्यवस्ता में के अंदर और राज्यों में शिक्तियों का बटवारा होगा तो ये बटवारा किसके दवारा किया जाएगा और उनके अंदर अगर मतभेद हो जाएगे तो उसके लिए कौन मतलब सका फैंसला करेगा तो कुछ आवश्यक जीजे हैं तो इस आवश्यक के अंदर है संग राज्य का यह सविधान सरवोच्छो के अंदर सरकार इकाई की सरकार और राज्य के विभिन अंग सविधान के परतिकूल किसी परकार का कारे नहीं कर सकते अमेरीका में सविधान की सर्वोचता के सिधान को अपनाया गया है अमेरीका का सर्वोच कानून सविधान है और रास्टरपती, कॉंग्रेस, नियाल्य, संग की गाईयां सब उसके अधीन है स्विधान की सर्वोचता का प्रावधान अनुछेद 6 के अंदर किया गया है हसंगिय राज्यों के अंतरगत एक सवतंतर और सर्वोच न्याइपालिका होती है जिसका काम स्विधान की व्याख्या और रक्षा करना होता है। अमेरीका में न्याइक सर्वोचता के सिधान्त को अपनाया गया है। सर्वोच नियाले सविधान का उलंगन करने वाले कॉंग्रेस के कानूनों और रास्टरपती की आग्याओं रज्य सरकार के कानूनों और कार्यों को अवेद होशित कर सकता है। इसे न्याइक पुनर्वा लोकन कहते हैं। उनकी सविधानिक तकी जाज की ज़ती है। दोहरी नागरिक्ता का अर्थ है संग और रज्य सरकार की नागरिक्ता पर तेक व्यक्ति के अंदर सरकार का और रज्य सरकार का नागरिक होगा जिसमें वह रहता है। से अपने भारत में देखें तो अगर भारत में दोरी नागरिक्ता का सिस्टम हो तो एक हमारी नागरिक्ता है भारत की और दूसरी जैसे हम राज्यस्थान में तो राज्यस्थान की पंजाब के नागरिक्ता को अपनाया गया है वहां परते एक व्यक्ति की दो नागरिक्ता ह पहली स्युक्त राज्य अमेरिका की नागरिक्ता और दूसरी उस राज्य की नागरिक्ता जिसमें वो निवास करता है उधारन के लिए कोई वक्ति न्यू यार्क में रहता है तो न्यू यार्क की नागरिक्ता हो जाएगी संगहात्मक शाशन व्यवस्था के ये गोन लक्षनों में आएगा कि जो किंद्रिय व्यस्थापिका है उसके दो सदन होंगे और दूसरे सदन में सभी राज्यों को समान परतिनिदित तब दिया जाएगा तो अमेरीका में कॉंग्रेस के दो सदन है पहला परतिनिदि सभा और दूसरा सिनेट और सिनेट में सभी राज्यों को समान परतिनिदित तब दिया गया है और परतेक राज्ये दो परतिनिदि भेजता है राज्यों की अनुमती के बिना किसी भी राज्ये को उसे सीनेड से प्राप्त परतिन धित्तव से वंचित नहीं किया जा सकता नेक्ट विशेष्टा है राज्यों की प्रादेशिक अखंडता आका उलंगन नहीं किया जा सकता अनुछेज चार की उपधारा तीन में स्पस्ट किया गया है कि कॉंग्रेस नवीन राज्यों को संग में परवेश दे सकेगी परंतु कोई नया राज्य दूसरे राज्य के शेत्रा अधिकार में स्थापित नहीं किया जाएगा और नय ही दो या अधिक राज्यों या उसके भागों को मिलाकर उन राज्यों के विधान मंदल या कॉंग्रेस की सहमती के बिना किसी नवीन राज्य का निर्मान किया जा सकता है इसका आर्थ है कि राज्यों की सीमा में उसकी सहमती के बिना परिवर्तन नहीं किया जाएगा राज्य सहमत होंगे तब ही उसके अंदर परिवर्तन किया जाएगा और राज्यों को उचित महत्व दिया गया है जैसे हम निकल देखा था कि सविधान संशोधन है उसकी पुष्टी के लिए राज्यों का तीन चोथाई बहुमत चाहिए और राज्य दो तीहाई अपनी सहमती से संशोधन के लिए रस्ताव भी ला सकते हैं और अमेरिका की संगिय व्यवस्ता में सभी राज्यों का अपना-पना सविधान है राज्यों के सविधान पर केवल एक शर्त है कि वो सविधान संग के विरुद नहीं होना चाहिए इसमें गंतंतरातमक शाषन व्यवस्ता के अधिरिक किसी ओर शाषन परनाली को भी नहीं अपनाया जाए अमेरिका में राज्यों के गवर्नर के न्युक्ति भारत के समान रास्ट्रपति दवारा नहीं के जाते जैसे हमारे राज्यपाल के न्युक्ति है वो किंदस रकार करती है न ऐसे अमेरिका में नहीं होता है वरन वे संबंदित राज्ये के नागरिक को दवारा चुने जाते हैं राज्येपाल के निक्ति भी वहां जिस राज्ये में राज्येपाल बनाया जा रहा है गवर्नर वहां के नागरिक चुनते हैं राज्ये के इन गवर्नरों को राष्ट्रपती पदाचूत भी नहीं कर सकता जिसे हमारे तो राज्यपाल राष्ट्रपती के प्रशाद प्रयंद हैं लेकिन अमेरिका में राष्ट्रपती उनको हटा नहीं सकता संबंदित राज़य उनको हटाएंगे कैसे जिस राज़य गा राज़यपाल है कि विधान मंडल महाभीयोक के अधार पर ही राज़यपाल को हटा सकती है उप्रख्त जो हमने विबरन देखा उसके अधार पर कहा ज़ा सकता है कि America सविधान के दवारा ना केवल एक संगराज्य वरन विहर के शब्दों में एक आदर्श संगराज्य की स्थापना की गई है और स्ट्रोग के दवारा भी स्युक्त राज्य अमेरिका के सविधान को विश्व का सरवाधिक, पूरन और संगातमक विधान कहा देया है